हिंदू महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हो और हम बात करें जैसे कि अभी जो ओबीसी ने अभी बोला कि चीन देश के अंदर घुसे, जैसे कि चीन फारूक अब्दुल्ला जी ने बोला कि हम चीन के साथ अंदर इंडिया में घुसेंगे, तो अखिल भारत हिंदू महासभा इसमें क्या कर रहा, क्यों इतना शांत बैठा?
फारूक अब्दुल्ला फारूक अब्दुल्ला। देखो, शांत नहीं बैठे, जैसे कि आपको मालूम है कि अभी कई प्रदेशों में इलेक्शन भी हैं और ये जो भाषण देते हैं ना, इनका एक सीधा सा टारगेट होता है देश में अशांति फैलाना, देश में किसी न किसी बात पर दंगा भड़काना। ये चीज़ें हम अच्छी तरह से समझ चुके हैं। हिंदू महासभा ये चीज़ अच्छी कि ये हमें इनके टारगेट पे नहीं आना, इनका हमें जो टारगेट है ना उसको मिस करना है। ना तो हम देश के अंदर अशांति फैलने देंगे, ना देश के अंदर हम कोई दंगा फैला होने देंगे, और जो इनकी विचारधारा है, जो इनकी मनोवृत्ति है, हम उसको कामयाब नहीं होने देंगे। ये लोग देश के गद्दार थे, देश के गद्दार हैं, देश के गद्दार रहेंगे। इनको सबसे पहला हमारा टारगेट होगा कि देश से निकाल देना। देशद्रोही लोग हैं, देशद्रोही। वैसे तो मोदी जी ने पता नहीं क्या कृपा की, अच्छा था,
जी।
एक साल से ये अंदर थे, देश के अंदर शांति थी, और बाहर निकलते ही ये सांप लोग हैं, जब भी बोलेंगे ना जहर ही उगलेंगे। इनको खुली हवा में सांस लेने का अधिकार नहीं है। मैं मोदी जी से अपील भी करूंगा, चिट्ठी भी लिखने जा रहा हूं कि इनको वापस जहां से निकाला था वहीं घुसा दो, इनके बिल के ही अंदर अच्छा है। अभी 5 अगस्त 19 को धारा 370 समाप्त हुई और अभी तक कितनी शांति थी, और जैसे ही इनको आज़ादी मिली है वैसे ही ये बड़बोल बोलने शुरू हो गए। तो इनको खुली हवा रास नहीं आती, इनके ऊपर देशद्रोह का केस लागू किया जाए, या तो इनको जेलों में ठोका जाए, या इनको घर में नज़रबंद किया जाए, केस चले और इन सबको फांसी पर लटकाया जाए। देश में शांति जब ही आएगी।
सर, जैसे आज की डेट में जो हमारे देश में प्रधानमंत्री के द्वारा जो सरकारें चल रही, उसमें एक हिंदू की बात होती है, भाई हिंदूवादी सरकार है, और अखिल भारतीय हिंदू महासभा भी कहता है कि मोदी जी की सरकार है, वो बीजेपी की और आरएसएस की सरकार नहीं बताता, आखिर ऐसा क्यों?
जी जी। देखो, इसके कई कारण हैं। सत्तर साल के बाद सर, सत्ता बदली है तो आप मानते हैं, अगर आरएसएस के अंदर ताकत थी तो ये सत्तर साल क्यों लगे सरकार बदलने में?
जी।
बीजेपी के अंदर अगर ताकत थी तो वाजपेयी जी को दोबारा प्राइम मिनिस्टर क्यों नहीं बनाया? 2004 में बीजेपी हारी, उसके बाद नेक्स्ट 2009 में इलेक्शन हुआ, बीजेपी ने पूरा जोर लगाया, आडवाणी जी को आगे किया प्रधानमंत्री के तौर पर, फिर हार गई।
तो आप कैसे कह सकते हो कि ये आरएसएस की सरकार है या बीजेपी की सरकार? इसीलिए मैं सबसे बोलता हूँ कि ये आरएसएस की सरकार नहीं है, ये बीजेपी की सरकार नहीं है, ये मोदी सरकार है। देश के सौ करोड़ लोगों ने एक मत के साथ इतना बड़ा भव्य बहुमत दिया है, वो मोदी जी को दिया है और उनकी हिंदुत्व की छवि के ऊपर दिया है। जैसा कि आप मानते होंगे 2002 में तो गुजरात में दंगे हुए, पूरा विपक्ष एक हो गया, यहाँ तक कि पूरे कई देशों ने मोदी जी को वीजा तक नहीं दिया, लेकिन मोदी जी अड़े रहे, खड़े रहे, सबका सामना किया। 2002 के गुजरात दंगे पे माफ़ी नहीं मांगी उन्होंने, ये बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात, कितने इलेक्शन हुए मोदी जी की देख रेख में, एक भी मुसलमान को टिकट नहीं दिया गया। मुंह से बोलने से कुछ नहीं होता, कार्य बोलते हैं। मोदी जी के कार्यक्रम बोल रहे हैं, मोदी जी का काम बोल रहा है। इसलिए हम कहते हैं कि ये वाकई में ही मोदी जी हिंदुत्व के एक प्रेरणा स्रोत है, धनी है। और इसीलिए मैं बार बार सबके सामने बोलता हूँ कि ये बीजेपी और आरएसएस की सरकार नहीं है, ये मोदी सरकार है।